ही है मुंबई के पोर्ट पर कस्टम का बड़ा आक्शन वज़ा क्या है बाज नहीं आता है भारत चीन में पाकिस्तान जा रहा कंटेनर सीज किया गया है एक डिवेलपमेंट हुई है जिसमें एक कहा जा रहा है कि एक एंसाइनमेंट थी बिलकुल जानकारी ये मिल रही है कि नुक्लियर मिसाईल बनाने वाले सामान को सीज किया गया है और पाकिसान के कराची जा रहा था ये जहार जब उसको ट्रेड शिप को खोला गया तो अदर ऐसी न्यूकलियर टेक्नॉलोजी मौझू थी जो करा रहा है जो कि चैना पर किस्पूर्ट कर रहा था जो कि बैन है इस शिप में नुक्लियल फेसाइल इंडियल था अब इंडिया कह रहा है कि हम इसको जो यॉर्पिन यूनिन के सामने रखेंगे कि चाइना पाकिस्तान को वह टेक्नालोजी भेज रहा था जो कि लेकिन कुछ से यह आता है कि जो चीज़ें इंडिया कर रहे कि आ रही थी ज इसको नवशेवा कोटे रोक लिया गया हमारी इंटेलिजन से बहुत अच्छा काम कि क्या समझते हैं कि हम आज भी एक तो इंडिया चाइना के बगएर कोई प्रोजेक्ट नी कर सकते हैं पाकिस्तान जो है वह सारा टाइम सवहियां देता रहता है नहीं जी हम ऐसे हैं तो ह एक ट्रेड शिप जो था वो चाइना से कराची आ रहा था पाकिस्तान कराची में लेकिन इंडियन इंटेलिजनस ने उसको रोक लिया और उसको बंबई ले गई और बात में पता चला कि उसमें जो है न्यूकलिट टेकनोलोजी मौजूद है जो चाइना पाकिस्तान को भे प्रोग्राम जो है मजीद अपग्रेड हो जाते और यह वो टेकनोलोजी थी जो आलमी सता पर बैन है लेकिन फिर चाइना इसको पाकिस्तान भिजवा रहा था क्या कहना चाहेंगे आप इस खबर पर देखे मुझे तो यह लगता है कि टोटली फेक निउस है और इस टोटल पाकिस्तान के मीडिया की जानिब से इस खबर की तस्दीक भी नहीं की गई लेकिन अगर हम इंडिया की बात करें तो हर टीवी चैनल पर यह खबर नशर की जा रही है चाइना से एक शिप जारा था पाकिस्तान कहा जा रहे इस शिप में नूपलुयर बम में होसकता है और नूपलियर ब 여러분들 ने इसको भाप कुर्ट पे रोक लिया गया हमारी और आच्छा काम किया जिस में अच्छा vaccin yourself कि बड़ा अच्छा काम किया और इसकी अभी भी जांच जारी हैं पहली बार नहीं है कि चाइना का कोई कंसाइमेंट रोका गया है मोधी है तो मुम्किन है बहुत सारे मोधी बात ये बोलते हैं लेकिन इससे पहले भी हुआ था पर मन्मोहम सेंग के टाइम पे जब एक प्लेन दुबई से चाइना जा रहा था डिफेंस एकिपिन लेगे जा रहा था उसको पॉलकता पर लैंड करा है कि इंडिया हमारे उपर इंटेलियंस कर रहा है और हमारा समाल ब्लॉक कर रहा है चाइना तो कुछ भी बोल सकता है चाइना के बोलने पर हम लोग क्या ही कह सकते हैं ठीक है ना बट अब अगर उनका ये क्लेम है कि कोई कि शिप फ्रम चाइना डू पाकिस्तान स्टाप्ड एट मुंबई तो ये एक फैक्ट्वल इंक्वाइरी का मुद्दा है कि उसमें क्या-क्या चीजे थी और फिर जो कस्टम्स ओफिशल ने क्या होगा वो किसी इंटेलिजेंस इंपुट पर ही क्या होगा है ऐसे तो है रोज भारत कुछ न कुछ इंटरनेशनल वार्डर्स में ऐसा कर रहा है जो के आपिसली डाट इस कंसर्निंग फर पाकिस्तान लेकिन पाकिस्तान की खामोशी और साइलेंस की मुझे समझ नहीं आई और अभी हुआ यह है कि एक डिवलपमेंट हुई है जिसमें एक कहा ज इंटरसेट किया जो के कराची आ रही थी और कहा जा रहा है इंडियन कहते हैं कि दिस वस टेकिंग सिस्पीशियस कारगो जिसकी वज़ा से वहां पे उनको अलर्ट हो गए और पिर इंडियन अथारिटीज ने उसकी इंस्पेक्शन की है और यह इंडिया कहता है कि यह जो ह नन प्रॉलिफरेशन में है तो थोड़ी सी मुझे इसकी समझा है अब वो कहता है इलीगल ट्रांसफर है डूल यूज मिलिटरी ग्रेट आइटम्स टु पाकसान इसमें क्या हो सकता है एक तो यह है कि डूल यूज मिलिटरी ग्रेट इसमें यह पॉसिबिलिटी है जो अग किसी सेकंड कंट्री को इसके हवाले से क्या है आपको पता है इंडिया नॉज नॉन प्रॉलिफरेशन टुटी का मेंबर नहीं है तो क्वेस्टन यह है कि क्या इंडिया जो इंटरनेशनल प्रोटोकोल्स हैं इंटरम्स अफ यूए नसी 1540 और इस तरह के बहुत सारे ऐसे यूएन चार्टर के अंदर ऐसे यूएन के अंदर ऐसे रेसलूशन्स हैं जहां पर जो प्रॉलिफरेशन आफ नॉक्लियर वैपन एंड इक्विप्मेंट और बहुत से ऐसी चीज़ों जो हैं वो उसकी टेक्र करना अगर कहीं भी हो रहा है तो वो जो मुमालिक हैं यूए को फॉलो करने वाले हैं वो अगर वो आपस में एक कंसाइनमेंट भेज रहे हैं तो अब ये जी इंडियन्स कहते हैं जी कि स्पेसिफिक इंडेलिजेंस हमें रसीव हुई और हमने जब स्कैनिंग की ऑफिशल डॉकुमेंट्स जब हमें देखे आए जो डॉकुमेंट्स थ कहा जा रहा है कि 22,000 केजी की किनसाइनमेंट है और पाकिसन विंग्स एक कंपनी है उसके लिए थी और अब ये जो चीज है इसके बड़े सारे एंगल है पहले एंगल ये है इंडिया इस डुइंग इट तो मेक दे वेस्टन वर्ड हैपी अमरीका को कहेंगे देखे जी हम हमने इस वकत जो इंडिया नोशन का जो कंट्रॉल संबाल लिया है हम जी नेट सेक्यूरिटी प्रवाइडर है हमारा जी तालुक जो है वो पाकिस्तान हमारा तालुक जो है वो दुनिया में और खिते में अमन लेके आने के लिए this is what obviously at the end of the day when you do it you do it for some purpose ना आप किसी purpose के यह कर रहे होते हैं कि क्या आपके है and then अगर कोई ऐसी चीज हो military के related कोई चीज होती मेरी जाती नजर यह है तो फिर तो वो military ships में आती ठीक है या वो military navy के जहाज गूमते रहते हैं तो वो वहाँ से चीज उठाते है और पाकिसान ले आते तो किसी ने क्या रोकना था अगर कोई ऐसी चीज है जो पाकिसान की navy ship के अंदर मुझूद है तो can Indians stop it? Indians can't stop it because उनको पता इसके consequences होंगे लेकिन international waters के अंदर जब private contractors या private companies जो हैं वो अपनी कर रहे हो और यह चीजें हो रही हो तो यह जो question है यह कैसे फिर address होता है?